हालो सेर्बूस सो आगे ताए आपका अध्विका शंडिल्या ब्लॉग्स में यह एप्रिल का फर्स्ट वीक है और मौसम में ड्रामेटिक चेंज आई है पिछले लास्ट दो वीक में जो मौसम था वो लगबग 15 से 20 डिग्री के बीच में मैक्सिमम टेंपरिचर था तो अच् पिल के फर्स्ट वीक में फिर से बर्फ पड़ रही है तो विंट्री इस बैक हमारा गुड्डू मजे ले रहा है बर्फ के उठते बोल रही थी जू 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 बीटू क्या है यह बीटू क्या है प्रहे बाहर बताओ अभी हम थोड़ा बाहर जारहे हैं वर्फ का अनन्द भी लेंगे और थोड़ी वास शॉपिम भी करेंगे afterward का excited है अभी बर्फ थोड़ी पड़ भी रही है और साथ सात में जिसे हलकor बारिश मिक्स मिक्स पड़ रही है तो साथ में बर्ष तोड़ी मेल्ट भी ह रहेगा दो तिन दिन अभी दिश वाव अभी अभी हमने अधिका को इस पॉलिथीन जो इसका कवर है कि अभी थोड़ी बर्फ पड़ रही है और साथ में तेज हवा भी चल रही है तो थोड़ा यह हल्का हल्का स्नौ स्टॉर्म है अभी यह बहुत सुंदर फूल निकल रहे थे और इन पेथोड थोड़ अभी बर्फ भी पड़ी है तो यह बहुत ही सुंदर लग रहे है स्प्रिंग प्लस बिंटर दोनों का कॉम्बिनेशन हो रहा है अभी काभी बर्फ पड़ रही है पर एनिवे हमें यहां शॉप के अंदर ही जाना है अभी अभी हम उसी शॉप के अंदर है डियम करके इसका नाम है तो आप देखो सामने लिखा है फोटो पैरडीज जर्मन में पैरडाइज को पैरडीज बोलते हैं और यहां पर अभी हम कुछ फोटोस प्रिंट कर रहे हैं तो यहां यूजली अगर आपको फोटोस जिससे लेने हो तो आप क्लिक करो और यहां पर आके प्रिंट कर लो कोई भी साइज अभी कुछ दिनों मेंछ यूजण इस्टर में इस्टर को जर्मन में बोलते हैं तो इस फेस्टेवल के लिए मतलब जो डेकोरेशन है मतलब जो स्टाफ है वह अभी अभी सुपर्मार्केट में देखने को मिल रहा है तो जैसे आपको बोलना है यप पी इस्टर तो नहीं जासि यहां पे लेकर एहा जो एस्टर का स्टफ दिख देखिता है कि उसमें एस्टर की सिंबल दिखते हैं जैसे रेविट हो गया करगोश, अंडे या फिर लेंब तो यह सारी सिंबल इस्टर के और eases बंद के साथी यह अब नहीं लगाएगी यह हमारा ट्रेलर इस पर काफी बर्फपड़ गी है अब खूब बर्फपड रही है तो एक दू दिन तक पड़ती रहेगी तो इसी के साथ हम आज का ब्लॉग करते हैं अगर आपको ब्लोग अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर क्मेंट और सब्सक्राइब पी झालो झालो